इसको कंट्रोल करने के एफर्ट हैं, रेस्क्यू के एफर्ट हैं, उसमें हमारे स्टाफ को काफ़ी प्रॉब्लम आई, फायर टेंडर को काफ़ी प्रॉब्लम आई, क्योंकि हाईली ये जो प्लास्टिक का मटेरियल है इससे स्मोक वगैरह काफ़ी बन गया और जो डेथ्स भी हुई हैं, जो अनफॉर्चुनेट डेथ्स हुई हैं, वो ज़्यादा एस्फिक्सिया से, सफोकेशन से हुई हैं। और जब हमारा फायर डिपार्टमेंट और Delhi पुलिस इनको रेस्क्यू करने की कोशिश कर रही थी और स्मोक की वजह से, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ प्लास्टिक और जो भी रॉ मटेरियल था, पेपर वगैरह थे, स्मोक ज़्यादा की वजह से होने में फायर टेंडर के भी दो जो कर्मचारी है उनको थोड़ी चोट आई है, दो पुलिस वालों को भी चोट आई है। और बाकी जो अभी हमने LNJP और लेडी हार्डिंग में शिफ्ट कर दिए और इसमें हमने Delhi पुलिस ने FIR दर्ज कर दी है, ऑनर्स और बाकी भी जितने भी अगर ये बिल्डिंग में अगर किसी ने रेंट पे ली है या कोई चला रहा है फैक्ट्री, उन तमाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई, सख्त कार्रवाई की जाएगी। और CP साहब ने इस केस को है क्राइम ब्रांच में ट्रांसफ़र कर दिया है और क्राइम ब्रांच की भी टीम आ चुकी है और इस बिल्डिंग का पूरा मुआयना किया जा रहा है। FSL की स्पेशलाइज्ड टीम्स आ रही हैं, उनसे चेक करवाया जा रहा है और जल्दी इसमें हम जो भी दोषी होंगे उनको अरेस्ट करेंगे।
सर, फैक्ट्री चलाने का मालिक कौन है और लाइसेंस था क्या इनके पास?
वही जैसे मैंने आपको बताया कि अभी बड़ा इनिशियल है। अभी जो आपने जैसे देखा है कि अभी हमारा फर्स्ट फेज़ ख़त्म हुआ है। फर्स्ट फेज़ हमारा रेस्क्यू का था ताकि तमाम जितने भी यहाँ वर्कर्स हैं उनको यहाँ से निकाला जा सके और उनको हॉस्पिटल पहुँचाया जा सके और उसके बाद उनका प्रॉपर इलाज हो सके, और वो हमारा ख़त्म हो गया फेज़। अभी सेकंड हमने NDRF से हमने टीम्स बुला के सारी बिल्डिंग को चेक करवाया है कि कोई इसमें फंसा तो नहीं है। मान लीजिए कोई, क्योंकि बिल्डिंग कंजस्टेड होने की वजह से वो भी ऑलमोस्ट हमारा ख़त्म हो चुका है, पूरी बिल्डिंग हम चेक कर चुके हैं। थर्ड फेज़ हमारा अभी FSL की टीम्स थोड़ा, क्योंकि आग की वजह से बिल्डिंग गर्म हो जाती है तो उसके बाद हम FSL की टीम से चेक करवा रहे हैं, लेकिन साइमल्टेनियसली जो इसके ऑनर वगैरह हैं उन पर भी हम रेड कर रहे हैं और जल्दी हम उनको पकड़ लेंगे। रेस्क्यू ऑपरेशन में एक तो आपने जैसे कहा है कि थोड़ा तंग है, उसकी वजह से प्रॉब्लम आई, और दूसरी मैंने आपको जैसे बताया कि वहाँ प्लास्टिक और ये ऐसा मटेरियल ज़्यादा था जिससे स्मोक ज़्यादा बनने की वजह से उसको हमें दिक्कत आई कि रेस्क्यू ऑपरेशंस में, और इसमें ज़्यादा बिल्डिंग में एग्जिट भी नहीं थे कोई अच्छे, उस वजह से जो रेस्क्यू ऑपरेशन उसमें दिक्कत आई।
आप देख रहे हैं कि Delhi पुलिस की तरफ से ये बयान अब आ रहे हैं कि Delhi पुलिस ने कहा कि आग जो है शॉर्ट सर्किट की वजह से लगी है, हालांकि इस पर जांच होगी। 60 से ज्यादा लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है, Delhi पुलिस का यह बयान है। आग दरअसल एक इमारत में पहले लगती है जिसमें कॉमर्शियल एक्टिविटी चल रही थी और उसके बाद में उसके अलग अलग फ्लोर पे वो आग फैलती चली गई और उसके बाद में फिर आग का यह तांडव कुछ इस तरीके से देखने को मिला जिसमें 43 लोगों की जानें चली गई। LNJP अस्पताल के डायरेक्टर किशोर सिंह के मुताबिक ज्यादातर मौतें दम घुटने की वजह से हुई है। लेकिन Delhi पुलिस का यह कहना है आग की वजह शॉर्ट सर्किट रही है। Delhi पुलिस ने भी वो बात कही कि दम घुटने की वजह से ज़्यादातर लोगों की मौतें हुई है। 60 से ज़्यादा लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है, मगर 43 लोगों की जिंदगियां खत्म हो चुकी हैं। फिलहाल जो जानकारी आ पा रही है उसके मुताबिक Delhi पुलिस ने जो बात अभी जांच से पहले यानी कि तफ्तीश की रिपोर्ट आने से पहले जो बात शुरुआती दौर में बताई है उसके मुताबिक शॉर्ट सर्किट ही इस आग के लगने के पीछे की असल वजह है।